Daily Canadian News Bulletin in Hindi and Urdu only at TAG TV. TAG TV updates you about corona situation in Canada and around the globe.
Ontario हुकूमत ने लॉन्ग टर्म केयर होम्स में मुकीम अफराद से इनके प्यारों को मिलने की इजाज़त देने का फैसला कर लिया। क्यूबेक के माहिरीन सेहत का हुकूमत से मास्क को लाजमी करार देने का मुतालबा। मास्क से कोरोना वायरस के फैलाव को महदूद किया जा सकता है। कनाडा में कोरोना वायरस से मुतासर होने वाले अफराद की तादाद सत्तानवे हज़ार पाँच सौ तीस हो गई। टोरंटो में इस वीकेंड पर मौसम गर्म रहेगा। इन्वायरमेंट कनाडा के मुताबिक शहर का कम से कम दर्जा हरारत नौ, जबकि ज़्यादा से ज़्यादा उन्नीस डिग्री सेंटीग्रेड रहेगा। क्यूबेक हुकूमत ने कोरोना वायरस के सबब किए जाने वाले लॉकडाउन में सूबे भर में मरहलावार नरमी, पीर के रोज़ से मजीद शोबों को खोला जाएगा। दुनिया भर में कोरोना वायरस से मुतासर अफराद की तादाद छिहत्तर लाख सत्तानवे हज़ार तीन सौ इकतालीस तक जा पहुँची है, जबकि इससे हलाकतें चार लाख तेईस हज़ार आठ सौ चवालीस हो गईं। अमरीकी सदर की जानिब से पाबंदी आयद करने पर आलमी अदालत का अफसोस का इजहार। पाबंदियों के ऐलान पर असम्बली ब्यूरो का अहम इजलास तलब कर लिया। हेडलाइंस आपने जानी, अब खबरें तफसील के साथ।
Canadian वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो का कहना है कि फ़िज़ाई सफ़र करने वालों का बुखार चेक किया जाएगा ताकि कोरोना वायरस के फैलाव को कम किया जा सके। उनका कहना था कि अगर किसी को बुखार हुआ तो उसे फ़्लाइट में जाने की इजाज़त नहीं होगी। ट्रूडो का यह बयान ऐसे वक्त में सामने आया है जब कनाडा में कोरोना वायरस के सबब हलाकतों की तादाद आठ हज़ार से तजावुज़ कर गई है।
Our government is mandating temperature screening for air passengers through a phased approach. First for those traveling to Canada, then for those traveling from Canada, and finally for those traveling within Canada. A passenger who has a fever will not be permitted to board their flight. Employees in the secured areas of airports will also be required to have their temperature checked. There are strong measures already in place to keep people safe, and this screening will add yet another layer of protection.
Trudeau का कहना था कि फर्स्ट नेशन के चीफ एलन एडम की गिरफ्तारी के हवाले से उनके पास संजीदा सवालात हैं। उनकी गिरफ्तारी के हवाले से जारी की गई वीडियो में देखा जा सकता है कि एक आरसीएमपी ऑफिसर ने उनके ऊपर छलांग लगाई और उनके सर पर मुक्के मारे। ट्रूडो का कहना था कि हमने उनकी गिरफ्तारी की हैरान कुन वीडियो देखी है और अब हमें इन सबको रोकना है। उनका कहना था कि दीगर अफराद की तरह मेरे जहन में भी ये सवाल है कि हकीकत में क्या हुआ था, जिसका जवाब शफाफ और आज़ाद तहकीकात के ज़रिए ही हासिल किया जा सकता है। उनका कहना था कि बतौर हुकूमत हमें इन सबको बदलने की ज़रूरत है।
Chief Adams' arrest, and we must get to the bottom of this.
Like many people, I have serious questions about what happened. The independent investigation must be transparent and be carried out so that we get answers.
Ontario के प्रीमियर का कहना है कि जिन अफराद का कोरोना टेस्ट नेगेटिव आएगा, सिर्फ इन्हें ही अपने बुजुर्गों से मिलने की इजाज़त दी जाएगी। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
ऑन्टेरियो हुकूमत ने लॉन्ग टर्म केयर होम्स में मुकीम अफराद से उनके प्यारों को मिलने की इजाज़त देने का फैसला कर लिया। प्रीमियर का कहना है कि जिन अफराद का कोरोना टेस्ट नेगेटिव आएगा, सिर्फ उन्हें ही अपने बुजुर्गों से मिलने की इजाज़त दी जाएगी। इस फैसले के तहत लॉन्ग टर्म सेंटर्स में मुकीम एक रिहायशी से सिर्फ एक फ़र्द हफ्ते में एक बार मुलाकात कर सकेगा और ये मुलाकात भी इमारत से बाहर होगी। प्रीमियर डग फोर्ड ने मीडिया ब्रीफिंग के दौरान बताया कि आइंदा हफ्ते से ऑन्टेरियो के अवाम लॉन्ग टर्म केयर सेंटर्स में अपने प्यारों से मिल सकेंगे। ताहम इसके लिए उन्हें पहले कोरोना टेस्ट करवाना होगा। ये इजाज़त सिर्फ उन लॉन्ग टर्म केयर होम्स के मुकीम अफराद से मिलने के लिए है जहां अब तक कोरोना वायरस नहीं फैला। फोर्ड का कहना था कि हम चाहते हैं कि लोग लॉन्ग टर्म केयर सेंटर्स में मुकीम अपने प्यारों से मिल सकें और इस सिलसिले में हमने पहला कदम उठाया है और इसके साथ उनकी हिफाजत को भी यकीनी बनाया जाएगा।
डॉक्टरों का कहना है कि मास्क एक कम लागत वाला, ख़तरे से पाक एक आसान तरीका है जिससे कोरोना वायरस के फैलाव को महदूद किया जा सकता है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
माहिरीन सेहत की जानिब से क्यूबेक हुकूमत से मास्क पहनने को लाजमी करार देने का मुतालबा किया है। डॉक्टरों का कहना है कि मास्क एक कम लागत वाला ख़तरे से पाक एक तरीका है जिससे कोरोना वायरस के फैलाव को महदूद किया जा सकता है। माहिरीन का कहना है कि अब साइंस को सुनने का वक्त आ गया है। जब तक वैक्सीन दस्तियाब नहीं होती उस वक्त तक मास्क पहनना हमारी ज़िंदगी में थोड़ा सा मामूल पर आने का एक तरीका है। सत्ताईस हेल्थ प्रोफेशनल्स का ग्रुप मास्क को इंडोर खाली जगहों पर बारह साल या उससे ज़ायद उम्र के अफराद के लिए और ख़ास तौर पर पब्लिक ट्रांजिट पर लाजमी करार देने के लिए कह रहे हैं। वो ये भी चाहते हैं कि मास्क आउटडोर जगहों में पहना जाए जहां दूसरों से दो मीटर दूर रहना मुश्किल है।
कनाडा भर में कोरोना वायरस के बायस हलाक होने वाले अफराद की तादाद सात हज़ार नौ सौ चौरानवे तक जा पहुँची है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
कनाडा भर में कोरोना वायरस का जोर टूट चुका, ताहम अब भी इसके फैलाव का सिलसिला जारी है। आखिरी इत्तलात के मुताबिक कनाडा में कोरोना वायरस से मुतासिर होने वाले अफराद की तादाद सत्तानवे हज़ार पाँच सौ तेईस हो गई है। आखिरी इत्तलात के मुताबिक मुल्क भर में कोरोना वायरस के बायस हलाक होने वाले अफराद की तादाद सात हज़ार नौ सौ चौरानवे तक जा पहुंची है। क्यूबेक सूबा कोरोना वायरस से सबसे ज़्यादा मुतासिर हुआ है, ताहम वहाँ अब कोरोना वायरस के केसेस में कमी आने लगी। सूबे भर में कोरोना वायरस के मजमूई केसेस की तादाद तिरपन हज़ार चार सौ पचासी हो गई है, जबकि सूबे में कोरोना वायरस के बायस होने वाली हलाकतों की तादाद पाँच हज़ार एक सौ पाँच तक पहुँच चुकी है। ऑन्टेरियो में कोरोना वायरस से इकतीस हज़ार पाँच सौ चवालीस अफराद मुतासिर हुए हैं, जबकि हलाक होने वाले अफराद की तादाद दो हज़ार चार सौ सतासी है। अल्बर्टा में सात हज़ार तीन सौ सोलह अफराद कोरोना वायरस से मुतासिर हुए हैं, जबकि एक सौ उनचास अफराद कोरोना वायरस के बायस हलाक हो चुके हैं। ब्रिटिश कोलंबिया में छब्बीस सौ चौरानवे अफराद में कोरोना वायरस की तस्दीक हुई है, जबकि सूबे में कोरोना वायरस से होने वाली हलाकतों की तादाद एक सौ सड़सठ है।
महकमा मौसमियात के मुताबिक आइंदा हफ्ते टोरंटो का मौसम गर्म रहेगा, जबकि ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत जुमेरात के रोज़ 28 डिग्री सेंटीग्रेड रहेगा और कम से कम दर्जा हरारत पीर के रोज़ 12 डिग्री सेंटीग्रेड रहेगा। तफसीलात इस रिपोर्ट में।
टोरंटो में इस वीकेंड पर मौसम गर्म रहेगा। एनवायरनमेंट कनाडा के मुताबिक शहर का कम से कम दर्जा हरारत 9 जबकि ज़्यादा से ज़्यादा 19 डिग्री सेंटीग्रेड रहेगा। एनवायरनमेंट कनाडा के मुताबिक जीटीए में हफ्ते के रोज़ दिन के औकात में सूरज भी निकला रहेगा जबकि बादल भी छाए रहेंगे। शहर का ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत 17 डिग्री सेंटीग्रेड रहेगा जो रात में 9 डिग्री सेंटीग्रेड हो जाएगा। इतवार के रोज़ शहर में सूरज निकला रहेगा जबकि दर्जा हरारत 19 डिग्री सेंटीग्रेड रहेगा जो रात में 10 डिग्री सेंटीग्रेड हो जाएगा। महकमा मौसमियात के मुताबिक आइंदा हफ्ते टोरंटो का मौसम गर्म रहेगा जबकि ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत जुमेरात के रोज़ 28 डिग्री सेंटीग्रेड रहेगा और कम से कम दर्जा हरारत पीर के रोज़ 12 डिग्री सेंटीग्रेड रहेगा।
मुतअद्दिद कारोबार दोबारा खुल गए, लोग काम पर वापस चले गए, बहुत सी सर्विसेज दोबारा शुरू हो गई हैं। सेहत आम्मा के सख्त इकदामात के साथ सूबे को वायरस की दूसरी लहर से बचाने की कोशिश की जा रही है। तफसीलात इस रिपोर्ट में।
क्यूबिक सूबे में कोरोना वायरस के सबब किए जाने वाले लॉकडाउन में सूबे भर में मरहलावार नरमी की जा रही है। मुतअद्दिद कारोबार दोबारा खुल गए, लोग काम पर वापस चले गए, बहुत सी सर्विसेज दोबारा शुरू हो गई हैं। सेहत आमा के सख्त इकदामात के साथ सूबे को वायरस की दूसरी लहर से बचाने की कोशिश की जा रही है। पीर 15 जून से सूबे में लॉकडाउन में मजीद नरमी की जा रही है, जिसमें ज़्यादातर इलाकों में ज़्यादा से ज़्यादा तीन मुख्तलिफ घरानों में से 10 अफराद से कम अफराद की एक जगह जमा होने की इजाज़त होगी। ताहम मॉन्ट्रियल, जोलिट और एल पेफनी को 22 जून तक एक हफ्ते बाद ऐसा करने की इजाज़त है। मॉन्ट्रियल, जोलिट और एल पेफनी के अलावा सूबे भर में रेस्टोरेंट्स के खुलने के भी इम्कानात हैं, जबकि घरों में दो मीटर फासले का हुसूल अब भी बरकरार रहेगा, जबकि शहरी बोटानिकल गार्डन में जा सकेंगे।
मुख्तलिफ ममालिक में कोरोना वायरस की वबा का जोर टूट चुका है तो कहीं ये उरूज पर है और कहीं इसके केसेस और अमवात ना होने के बराबर हैं। तफसीलात इस रिपोर्ट में।
दुनिया भर में कोरोना वायरस की मूजी वबा ने मुसलसल अपने पंजे गाड़ रखे हैं, जिसके न सिर्फ मरीजों में बल्कि उससे अमवात में भी हर रोज़ इजाफा हो रहा है। मुख्तलिफ ममालिक में कोरोना वायरस की वबा का जोर टूट चुका है तो कहीं ये उरूज पर है और कहीं उसके केसेस और अमवात ना होने के बराबर हैं। दुनिया भर में कोरोना वायरस से मुतासरा अफराद की तादाद छिहत्तर लाख सत्तानवे हज़ार तीन सौ इकतालीस तक जा पहुँची है, जबकि इससे हलाकतें चार लाख तेईस हज़ार आठ सौ चवालीस हो गईं। अमरीका ताहाल कोरोना वायरस से सबसे ज़्यादा मुतासरा मुल्क है, जहां न सिर्फ कोरोना मरीज बल्कि उससे हलाकतें भी अब तक दुनिया के तमाम ममालिक में सबसे ज़्यादा हैं। अमरीका में कोरोना वायरस से अब तक एक लाख सोलह हज़ार चौंतीस अफराद मौत के मुंह में पहुंच चुके हैं, जबकि उससे बीमार होने वालों की मजमूई तादाद बीस लाख नवासी हज़ार सात सौ एक हो चुकी है। भारत में भी कोरोना वायरस के मरीजों की तादाद में तेज़ी से इजाफा हो रहा है।
और वो इस फहरिस्त में छठे नंबर पर आ गया है। भारत में कोरोना वायरस से आठ हज़ार पाँच सौ एक हलाकतें हो चुकी हैं, जबकि उससे मुतासरा मरीजों की तादाद दो लाख अट्ठानवे हज़ार दो सौ तिरासी हो गई। ईरान में कोरोना वायरस से मरने वालों की कुल तादाद आठ हज़ार पाँच सौ चौरासी हो गई, जबकि कोरोना के कुल केसेस एक लाख अस्सी हज़ार एक सौ छप्पन हो गए। तुर्की में कोरोना वायरस से जाँ बहक होने वालों की तादाद चार हज़ार सात सौ तिरसठ हो गई, जबकि कोरोना के कुल केसेस एक लाख चौहत्तर हज़ार तेईस हो गए। सऊदी अरब में कोरोना वायरस से अब तक कुल अमवात आठ सौ सत्तावन रिपोर्ट हुई हैं, जबकि उसके मरीजों की तादाद एक लाख सोलह हज़ार इक्कीस तक जा पहुँची है।
अमरीकी सदर की जानिब से पाबंदियाँ आयद करने पर आलमी अदालत ने अफसोस का इजहार किया है। तर्जुमान का कहना है कि अमरीकी हुकूमत के आईसीसी पर हमले नाकाबिले कबूल हैं। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
अमरीकी सदर की जानिब से पाबंदी आयद करने पर आलमी अदालत ने अफसोस का इजहार किया है।
Charter of the United Nations.
तर्जुमान का कहना है कि अमरीकी हुकूमत के आईसीसी पर हमले नाकाबिल कबूल हैं।
States therefore automatically recognize the
तफसीलात के मुताबिक डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से आलमी अदालत इंसाफ के कारकुनान पर लगाई जाने वाली पाबंदियों पर आलमी अदालत इंसाफ भी अपने मौक़िफ़ पर डट गई।
predecessor. The International Court of Justice has two roles.
पाबंदियों के ऐलान पर असम्बली ब्यूरो का अहम इजलास तलब कर लिया। तर्जुमान का कहना है कि अमरीकी सदर के इकदाम पर अफसोस है। डोनाल्ड ट्रंप ने कानून की हुक्मरानी में मदाखलत की कोशिश की। आलमी अदालत इंसाफ पर अमरीकी हुकूमत के हमले नाकाबिल कबूल हैं।
Charter of the United Nations.
तर्जुमान ने कहा कि इकदाम आलमी अदालत के अहलकारों पर असरअंदाज होने की नाकाम कोशिश है।
States therefore automatically recognize the
आलमी अदालत पर हमला दरअसल मज़ालिम का शिकार होने वाले बेगुनाहों पर हमला है। तर्जुमान ने इस अज़म का इजहार किया कि आलमी अदालत अपने अहलकारों के साथ मजबूती से खड़ी है।
predecessor. The International Court of Justice has two roles.
अमरीका ने एहतसाब को यकीनी बनाने की कोशिश को नुकसान पहुँचाया। आलमी अदालत के तर्जुमान के मुताबिक अफगानिस्तान में जंगी जराइम की तहकीकात की इजाज़त तलब की गई थी। जंगी जराइम की तहकीकात की इजाज़त दो हज़ार सत्रह में तलब की थी। प्रोसिक्यूटर का कहना है कि अमरीकी अफगान फ़ौज और सी आई ए जंगी जराइम की मुर्तकिब हुई थी।
Charter of the United Nations. States therefore automatically recognize the
बाद अज़ां अमरीकी दबाव पर तहकीकात की इब्तदाई दरख्वास्त को अप्रैल दो हज़ार उन्नीस में मुस्तरद कर दिया था। ताहम मार्च दो हज़ार उन्नीस में आलमी अदालत अपील चैम्बर ने तफ्तीश के हक में फ़ैसला सुनाया था।
predecessor. The International Court of Justice has two roles.
TAG TV के बुलेटिन से फ़िलहाल इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए TAG TV.
Daily Canadian News Bulletin in Hindi and Urdu only at TAG TV.
YouTube पर TAG TV का चैनल Subscribe कीजिए और नोटिफिकेशन का बटन भी दबाइए। किसी किस्म का चैलेंजिंग ज़माना हो, TAG TV अपने व्यूज़ और न्यूज़ लाने में देर नहीं करता। आपका तआवुन भी हमें चाहिए। TAG TV को अगर आप स्पॉन्सर्स कर सकें, आप इश्तहार दे सकें, तब भी हम आपके बहुत शुक्रगुजार होंगे।